कहते हैं कि वक्त सबसे बड़ा ताकतवर होता है और इससे बड़ा कोई ईश्वर भी नहीं होता है इसी मद्दे नजर हो सकता है कि आगामी 29 नवंबर से पहले राष्ट्रिय जनता दल के मुख्या लालो प्रसाद यादो के बड़े बेटे तेज प्रता प्यादो बड़ा फैसला लेने और वो तलाक लेने से पीछे हर जाएं ऐसा क्यूं हो सकता है इसके पीछे कुछ वज़े हैं जिने अगर ध्यान में रखा जाए तो तेज अपनी जिद छोड़ सकते हैं पहली वज़ा है पिता लालो का स्वास्त है ऐसा हो सकता है कि पिता की खातिर तेज अपना फैसला वापस ले ले तो वहीं दूसरी वज़ा ये है कि माता पिता का सम्माद जैसा कि दिल्ली में राबडी से मुलाकात भले ही बेटे तेज से ना हुई हो मगर पटना पहुचकर राबडी ने कहा है कि तेज उनका बेटा है और वो जरूर घर लोटेंगे इसके साथ ही राबडी ने ये भी कहा है कि उनकी रोजाना बात भी होती है तो वहीं हो सकता है कि मा राबडी के समझाने पर तेज वापस भी आ जाए और मुश्किलों को हल कर दें तो वहीं सबसे मजबूत और तीसरी वज़ा है पत्नी एश्वर्या अगर पत्नी खुद तेज के सामने जाकर अपनी गलतियों के लिए माफी मांगती है तो जाहिर सी बात है कि हो सकता है कि लालू राबडी से ज्यादा ये वज़ा कमाल कर जाए अगर अश्वर्या माफी मांगकर परस्तावा करती हैं तो फिर निस संदे तेश परताब पिखल सकते हैं और इस तरह से यादो परिवार की मुश्किल का हल निकल सकता है SPN 9 Newsroom की रिपोर्ट